बंगाल की गलियों से भारी भीड़ लेकर मुख्यमंत्री mamata banerjee दिल्ली में एक बड़े प्रदर्शन की तैयारी कर रही हैं। इस प्रदर्शन के लिए बंगाल से एक ट्रेन भरकर कार्यकर्ता, सांसद, विधायक से लेकर पार्षद तक दिल्ली आएंगे। mamata banerjee की पार्टी tmc का यह प्रदर्शन क्यों हो रहा है और इस प्रदर्शन के पीछे सियासी मकसद क्या है, आइए ये जान लेते हैं। tmc ने अपने इस प्रदर्शन को फाइट फॉर जस्टिस का नाम दिया है। इस प्रदर्शन के लिए शनिवार को ट्रेन में सवार होकर tmc नेता नई दिल्ली की तरफ कूच करेंगे। दुर्गा पूजा से 2 हफ्ते पहले होने जा रहे tmc का ये प्रदर्शन 2 दिनों तक चलने की उम्मीद है। अपने इस प्रदर्शन के लिए tmc द्वारा delhi chalo का नारा दिया गया है। ये वही नारा है जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने कभी आईएनए को दिया था। अब आपको ये बता दें कि tmc का ये प्रदर्शन हो क्यों रहा है। tmc का आरोप है कि केंद्र सरकार ने विभिन्न योजनाओं के तहत पश्चिम बंगाल के हिस्से के 1 करोड़ 15 लाख रुपए रोके हुए हैं। इन योजनाओं में मनरेगा, पीएम आवास जैसी योजनाएं शामिल हैं। tmc का आरोप है कि पश्चिम बंगाल में बीजेपी की हार से बौखलाकर केंद्र सरकार ने ये धनराशि रोक दी है। आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने नवंबर 2021 में मनरेगा के तहत बंगाल को मिलने वाली धनराशि पर रोक लगा दी थी। इसकी वजह पैसे का गलत इस्तेमाल बताया गया था। इस साल की शुरुआत में केंद्र सरकार की तरफ से कहा गया कि स्पॉट इंस्पेक्शन के दौरान PMAY में कमियां और अनियमितताओं का खुलासा हुआ था। इसके बाद इस योजना के तहत दिए जाने फंड को भी रोक दिया गया। एक ओर tmc दिल्ली में बड़ी रैली की तैयारी कर रही है, तो दूसरी ओर mamata banerjee के भतीजे abhishek banerjee को स्कूल भर्ती घोटाले के संबंध में ईडी ने तलब किया है। इस मामले में पूछताछ के लिए बनर्जी को 3 अक्टूबर को पेश होने का आदेश भी दिया गया है। लेकिन ईडी द्वारा तलब किए जाने के बाद abhishek banerjee ने कहा कि वो 3 अक्टूबर को नई दिल्ली में पार्टी द्वारा आयोजित विरोध प्रदर्शन में शामिल होंगे। abhishek banerjee ने ट्वीट करते हुए लिखा, मैं 2 और 3 अक्टूबर को विरोध प्रदर्शन में शामिल होने के लिए दिल्ली जाऊंगा। यदि मुझे रोक सकते हो तो रोक लो।